मुवी की स्टार्ट होती ही हमें दो fishers man दिखाय जाते हैं जो के mermaid याने जलपरी की बारे में बाते कर रहे थे फिर वो दोनों mermaid को पकड़ने का फैसला भी करते हैं इसलिए वो mermaid को पकड़ने के लिए सुमंदर मिचाते हैं उन्हे वन वीक से ज्यादा हो गया था, वो मर्मेट को पकड़ने के लिए ट्रैप लगा कर बैठे हुए थे, और मर्मेट के आने का वेट कर रहे थे, कुछ दूरी पर बोट में एक आदमी उन पर नजर रखी हुआ था, फिर आखिर का ट्रैप में जलपरी फस से जाती है, वो मर्मेट को खेंचते हुए बोट पर ले आते हैं, और तो और उसे टॉर्चर भी करते हैं, जिब एक फिशर्मेन जलपरी को बानने की कुशिश कर रहा होता है, तो मर्मेट मोके का फायदा उठाकर दूसरे फिशर्मेन पर अपने दुम से अटैक कर देती है, और दुबारा जाकर सुमंदर में कोच जाती है, रस्टी से बंदा होने की वज़ेसे वो फिशर्मेन उसके साथ ही सुमंदर में जाकर गिरता है, जो आदमी उन पर नज़र रख रहा था, वो भी यह सब कुछ देख रहा था, दूसरा फिशर्मेन सुमंदर में ही जलपरी पर गोलियां चलाने लगता है, लेकिन गोली उसके पार्टनर को ही लग जाती है, लेकिन वो फिशर्मेन एक बार फिर से मरमिट को पकड़ लेता है, इसी दुरान वो आदमी जो उन पर नज़र रख रहा था, वो चुपके से उनके बोट में आकर चुप जाता है, वो देखता है कि वो फिशर्मेन बुरे तरीके से उस जलपरी की दुमबर कुलाडी से स्टैप कर देता है, और उसे अलग कर देता है, इसी दुरान फिशर्मेन को पता चल जाता है कि उसकी बोट में को याकर चुप किया है, फीशल मैन उस आदमी को पकड़ लेता है और उसे पोच्छताश करता है कि तुम यहां कैसे आई और क्यों आई वो आदमी कहता है कि मैं एक साइकोलोजिस्ट हूँ और मेरा नाम डॉक्टर बियर है वो डॉक्टर फिशल मैन से कहता है कि मैं इस मर्मेट को पर चेंज करना चाहता हूँ तुम इसका सोधा कर लो मुझसे इसी दुरान मर्मेट का कटा हुआ दुम वला हिसा समंदर में जाकर गिरता है मोका मिलते हैं डॉक्टर फिशल मैन पर उसी कुलाड़ी से अटेक करके उसे मार डालता है बाद में वो डॉक्टर जलपरी की आदे बोड़ी के पार्ट पर रिसरच करता है वो देखता है कि जलपरी की आदी बॉड़ी कट चुकी है मगर इसकी बावाजूत भी वो जिन्दा है थोड़ी दिनों बाद जलपरी की बॉड़ी पर अजीब सी स्कीन आ रही थी और वो बगैर कुछ खाए जिन्दा भी थी और तो और वो काफी दिनों से एक ही जगापर पड़ी हुई थी फिर 63 डेस बाद उसकी बॉड़ी से वो स्किन रिमूव हो जाती है इसी दुरान उसकी इंसानों जैसे टांगे और पैर भी जन्रेट हो चुके थे वहाँ पर एक लड़की का नाम होता है जून जून जोके हमेशे एक लड़की से बाते किया करती थी और वो लड़की सिर्फ जून को भी नज़राती थी और किसी को नहीं आती थी यानि इसका मतलब साफता कि वो लड़की भूछ थी डॉक्टर बियर जब जलपरी को वहाँ पर लेकर आता है तब वो लड़की जलपरी को भी नजर आ रही थी जो जून को भी नजर आती थी जो जल्म जलपरी के साथ हो रही थी उसकी वज़ेसे वो काफी सैड थी वो हमेशा गेले रहने या पानी में रहने की कोशिश करती थी कैमराज के ज़रिये डॉक्टर बेर उस पर कॉंटिन्यूसली नजर भी रख रहा था जून जब उस लड़की के बूट से बाते कर रही होते है तब हम यह जान पाते हैं कि वो लड़की तो 10 साल पहले मर चुके है लेकिन उस लड़की का गोस्ट ये बात एकसेप्ट नहीं कर रहा था कि वो मर चुकी है वो समझती थी कि मैं भी उन लड़की हूं जैसी एक जिन्दा लड़की हूं जो कि इस मेंटल असालम में है और अब उसे सिर्फ जून और मरमेड ही देख सकते थी जून जब उस लड़की के बूट से बाते क्या करती थी तब सब लोग उस पर हसते थे ये कहते हुए कि ये किसे सौल से बाते कर रही है अब उस लड़की का भूट मरमेड से भी बाते करने लगा था और वो मरमेड की हैल्प करने की कोशिश भी करती है जलपरी एक नर्स जिसका नम सेंडरा होता है उसे एक दूसरी लेंग्विज में बाती कर रही होती है जलपरी के साथ जो बीच चुका था वो सब कुछ बता रही थी लेकिन नर्स सेंडरा को कुछ भी समझ नहीं आ रहा होता कि आकर वो कह क्या रही है मरमेट की बातों को अंडस्टेंड करने के लिए सेंडरा लेंग्विज इस एक्सपर्टिक आदमी को बलाती है और वो आदमी मरमेट से बाती करता है मरमेट कहती है कि यहाँ पर एक लड़की है जो किसी को भी नज़र नहीं आती जिस पर जून कहती है कि मुझे भी वो लड़की दिखाई देती है जलपरी कहती है कि मैं इस जमीन की इस दुनिया की नहीं हूँ बलके मैं समंदर की दुनिया की हूँ यानि मैं एक मरमेट हूँ एक जलपरी हूँ वो कहती है कि मेरी टेल भी काड़ती गई बड़े ब्रूटल तरीके से अब क्यूंकि मैं इस दुन्या में आ गई हूं तो इंसानों जैसे मेरी पाउं आ गई है वो कहती है कि ये लैंग्विज हमने कुछ लोगों से सीखी थी जो फिशर्जमैन थी और समंधर में आये थे ये बाती सुनकर सब लोग काफी हैरान रह जाते है लेकिन कोई भी इस बात पर यकिन नहीं करता लेकिन डॉक्टर बेर को गुस्सा आ जाता है कि मरमीड ने अपनी हकिकत सब को क्यों बता दी इसलिए वो पनिशमेंट देने के लिए मरमीड को बड़े बुरे तरीके से कसीटते हुए ले जाता है और उसे लिए जाकर एक सेल में बन कर देता है जलपरी के साथ उस लड़की का गोस्ट में चला जाता है उसके साथ ऐसा होता देखकर बागी गर्ल्स काफी अपसेट हो जाती है और उनमें से एक लेडी जलपरी के पास जाने का वैसला करती है वो लेडी जब किसी जलपरी के पास जाती है लेकिन डॉक्टर बेर उसे देख लेता है वो डॉक्टर बेर से पुछती है कि मर्मेट कहां पर है डॉक्टर बेर उसे कहता है कि वो बेस्मेंट में है डॉक्टर बेर उस लेडी को नहीं रोकता बल्कि उसे जाने देता है वो लेडी जब जिल पर इको ढूंड रही होती है तब उस लड़की का गोस्ट उस लेडी को बुलाता है लेकिन लेडी को उस गोस्ट की आवास सुना ही नहीं देती वो लेड़ी एक ऐसी जगा पर आ जाती है जहां पर एक पागल औरती जो उस पर अटेक कर देती है डरते हुए वो लेड़ी एक सिक्रेट रूम में जा पहुँचती है जहां उसे एक डॉग मिलता है जो कि कैनिबल था और इस डॉग को डॉक्टर बेर ने यहां पर पाला हुआ था अंधीरा वहां पर काफी होता है जिसकी वज़ें से वो लेड़ी कुछ भी देख नहीं पाती वो कैनिबल डॉग उस लेड़ी पर अटेक कर देता है और वो लेड़ी मर जाती है यहां पर यह बात क्लियर हो जाती है कि डॉक्टर बेर ही कच्छा इंसान नहीं था उसने मरमेट के इलावा बाकी लड़कियों के साथ भी काफी गलत किया हुआ था वो लड़कियों को मारने के बाद उनका गोश्ट उस कैनिबल डॉग को खिला देता था सेंडा डॉक्टर बेर से उस लेडी के बार में पूशती है जिसी डॉक्ध मार चुका था डॉक्टर बेर कहता है कि वो लेडी का ट्रांसफर कहीं ओर हो गया है और वो बिल्कुल ठीक है और सेफ है डॉक्टर बेर कॉंटिनियोसली जलपरी पर नजर रख रहा था वो देखता है कि जलपरी किसी तरह बेस्मेंट से भी बाहिर आ रही है ये बात उसे हैरत में डाल देती है इसलिए वो उसके उपर और ज्यादा रिसरच करवाता है हम देखते हैं कि मर्मेट की बॉड़ी तेजी से जेंज हो रही है और वो जलपरी अपने पाउं पे खड़ा होने की भी कोशिश कर रही थी और सैंडरा उसकी मदद करती है थोड़े दिनों बाद हम देखते हैं कि वो अपने पैरों पर जल पा रही थी बाकी लड़कियां भी आइस्ता इस्ता उसके साथ फ्रैंक हो रही थी उसे पसंद करने लगी थी रात की वक्ट जिल परी विंडो का ग्लास तोड़कर जंगल की तरफ भाग जाती है और उसके पीचे पीचे बाकी लड़कियां भी भाग जाती है लेकिन डॉक्टर बेर कैमरा से उन्हें भागते हुए देख लेता है जिबकि एक लड़की और उस लड़की का गोस्ट मरमेट के साथ ही रहती है अजादी और रिवर को पाकर मरमेट काफी खुश नजर आती है रात को जो लड़की मरमेट के साथ रुगी थी जब वो सुबा उठकर देखती है तो वो कुद को अकेला पाती है इसलिए वो भी वापिस मैंटल असाइलम में आ जाती है हम देखते हैं कि उस लड़की का वो जंगल में मरमेट को डून रहा है वो देखती है कि एक रात में जलपरी काफी ज्यादा चेंज हो गई है और तो और अब उसके दुम भी रिजन डेट हो चुकी थी लेकिन मरमेट वहीं पर फस चुकी थी क्योंकि रीवर का पानी खुश हो गया था उस लड़की का गोस्ट जलपरी को कहता है कि तुम्हारी गर यनि समंदर तक तक तुमेले जाने में मैं तुम्हारी मदद करूँगी जलपरी वीलचेर पर बैटकर में जा रही होती है लेकिन डॉक्टर बैर उसे देख लेता है और वो जलपरी को कार से हिट कर देता है यहाँ पर सैंडरा को भी पता चल जाता है कि वो वाके ही एक जलपरी है डॉक्टर बैर उसे अपने इंपलॉईस की हेल्प से अपनी कार में रखवाता है और इस राज को चुपाने के लिए वो सबसे पहले अपने गार्ड को ही मार डालता है उसे गार्ड का मडर करते हुए सैंडरा और बागी लड़कियां भी देख लिती है इसलिए वो सब को मारने के लिए आता है सेंडरा बहुत सारी लड़कियों के साथ कुछ को एक रूम में लॉक्ट कर लेती है डॉक्टर बियर दर्वाजा खुल लेकि कोशिश करता है लेकिन वो ऐसा नहीं कर पाता हम देखते हैं कि एक दूसरी नर्स लड़कियों को वाघियों में चु culpa रही होती है और खुद वाहां से बाहरी निकलनी का रास्ता ढूँटी है लेकिन डॉक्टर बियर उसे देख लीता है और शूर्ट करके उसे मार डालता है फिर डॉक्टर बियर वाड़कियों में जाता है क्योंकि उसे अंदाजा हो चुका था कि वो कितनी बड़ी मुसीबत में पस गया है क्योंकि सेंडरा और बाग के लड़कियों ने उसे मर्डर करते हुए देख लिया था और वो लड़किया और सेंडरा तो भाग चुकी है लेकिन जलपरी को बचाने के लिए सेंडरा डॉक्टर बेर की बोट की पीछे आती है उस वक्त उस लड़की का भूत जलपरी के साथ ही होता है डॉक्टर बेर जो मर्मेट को टॉर्चर कर रहा होता है तब उसकी आवाज सुनकर सेंडरा भी वहाँ पर आ जाती है सेंडरा को वहाँ पर एक फाइल मिलती है जिसमें उस लड़की की डिटेल थी जो के गोस्ट बनकर मर्मेट को नज़र आ रहा था यहाँ पर हम यह जान पाते हैं कि डॉक्टर बेर ने उस लड़की पर स्टड़ी करते हुए उसे टॉर्चर भी किया था जिसकी वज़े से वो लड़की तड़ब तड़ब की मर गई फिर सेंडरा को जलपरी मिल जाती है डॉक्टर बेर सेंडरा पर अटैक करने वाला होता है लेकिन इससे पहले ही वो उसे शूट कर देती है जिसकी वज़े से डॉक्टर बेर मरता नहीं लेकिन इंजर्ड हो जा बोट के टूटे हुए हिसे से मर्मेट सबंदर में जली जाती है लेकिन पानी आने की वज़े से बाकी लड़किया वहाँ पर भस चुकी थी क्योंकि बोट में इतना पानी आ चुकाता कि वो सब भी डूबने लगती है जोन बताती है कि यहाँ पर एक लड़की यह ड़ड़ बोड़ी है डूबने पर उन लोगों को उस लड़की के भूत की ड़ड़ बोड़ी मिल जाती है जिस पर बाकी लड़किया अब जोन पर विल एक लड़कोंगी help करती है, जब सब लड़की या जमीन पर आ जाती है तो उनके पास mermaid आती है और इन लोगों को thank गोटियं है, मर्मेट बताती है कि जोन भी असल में एक जलपरी की बेटी है और तबी वहां पर उस लड़की का भूत भी आ जाता है जो कि अब सब को नजर आ रहा था मर्मेट उस गोस्ट को कहती है कि मैं हमेशे तुम्हें देख सकती थी तुम्हें फील कर सकती थी ये कहते ही वह वापिस पानी में चली जाती है फिर हम देखते हैं कि डॉक्टर बेर पानी से उपर आ रहा है लेकिन मर्मेट उसी पानी में खेंच कर ले जाती है और डॉक्टर ये मोवी हैं पर एंड हो जाती है, thank you